दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं समाज कल्याण विभाग की एक सेवा RASTRIYA PARIVARIK LABH YOJNA के बारे में, जहां पे आपको गवर्नमेंट देती है तीस हज़ार रुपये, वो भी एक फॉर्म को भरने के बाद में। तो क्या कंडीशंस हैं, किस तरीके से अप्लाई करेंगे, क्या लाभ मिलेगा, सब कुछ बताऊंगा वीडियो में। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों मेरा नाम अनुपम, आप देख रहे हैं YouTube channel extra tech world. So दोस्तों जो वेबसाइट है वो है N F B S national family benefit scheme dot U P S D C dot G O V dot in. Okay, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक कीजिएगा, डायरेक्ट इस पेज पे आप आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, नया पंजीकरण, आवेदन की स्थिति, ये सब कुछ। तो सबसे पहले बात करते हैं इस फॉर्म को कौन लोग भर सकते हैं। इस फॉर्म को महिलाएं भर सकती हैं जिनके पति की मृत्यु हो चुकी है। ओके, सो जो मृतक का है उसका विवरण पूरा होना चाहिए, जो आवेदन करता है उसका पूरा विवरण होना चाहिए, तो इस फॉर्म को भरा जा सकता है। फॉर्म को भरने के लिए नए पंजीकरण पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे सबसे पहले अपना डिस्ट्रिक्ट चूज कर लेना है और ये उत्तर प्रदेश के लिए सेवा है। दोस्तों अगर आप किसी अदर स्टेट से हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको लिखना है एस डब्ल्यू डी यानी कि समाज कल्याण विभाग, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट। ओके, अब उसके बाद में अपने स्टेट का नाम डाल देना है, जैसे कि यहाँ पे मैं बिहार डाल देता हूँ। कोई भी स्टेट हो वो डाल दीजिएगा, तो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं कौन कौन सी सर्विसेज आपको दी जाती हैं। ओके, सो इस तरीके से बात करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना जनपद डाल देना है जो भी है, फिर आप शहरी हैं या ग्रामीण हैं वो डाल देना है। नीचे बढ़ते हैं तो यहाँ पे नाम पूछा जाता है, यहाँ पे लिंग पूछा जाता है यानी कि जेंडर, फिर यहाँ पे पति या पिता का नाम, उसके बाद में श्रेणी, यहाँ पे पहचान पत्र का प्रकार, यहाँ पे आप आधार कार्ड आपको मिल जाएगा, आधार कार्ड का नंबर इधर डाल दें। ओके, आधार कार्ड की अपलोड कॉपी यहाँ पे डालनी है। वार्षिक आय कितनी है, इसके लिए जो है आय प्रमाण पत्र होना चाहिए आवेदनकर्ता का, जो भी आवेदन कर रहा है। फिर यहाँ पे आय प्रमाण पत्र संख्या डाल देनी है, कब उसको आवेदन पत्र को आवेदन संख्या क्या है वो यहाँ डाल देनी है। उसके बाद में यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना है। नीचे आते हैं तो यहाँ पे बैंक डिटेल देनी है, जिस बैंक खाते में आप पैसा लेना चाहते हैं, ये आवेदनकर्ता जो है उसका ही ये बैंक खाता होना चाहिए। ओके, उसके बाद में बैंक पासबुक को यहाँ पे अपलोड कर देना है। नीचे अब आता है मृतक का विवरण, मृतक का नाम, उसके बाद में उसके पिता का नाम, फिर उसके मृत्यु प्रमाण पत्र की संख्या, तहसील द्वारा जारी किया गया मृत्यु प्रमाण पत्र यहाँ पे अप्लीकेबल होगा। ओके, यहाँ पे आप मृत्यु प्रमाण पत्र संख्या डाल देंगे, फिर उसकी जारी करने की तिथि क्या थी वो डाल देंगे, फिर मृत्यु की तिथि क्या थी, किस तिथि में मृत्यु हुई थी और मृत्यु का कारण क्या था, दुर्घटना, बिजली गिरना आदि आदि। ओके, उसके बाद में उसकी उम्र कितनी थी, मृतक की मृतक को मृतक मृत्यु की तिथि को मृतक की उम्र, जिस डेट को उसकी डेथ हुई थी उस डेट में उसकी एज क्या थी, ओके, वो यहाँ पर डाल देनी है। फिर मृतक का व्यवसाय क्या था, वो क्या था, किसान था, मजदूर था, कर्मकार था, स्व व्यवसाय या अन्य। ओके, उसके बाद में आवेदक का मृतक से संबंध, ओके, कौन कौन लोग आवेदन कर सकते हैं यहाँ पे क्लियर हो जाएगा।
आपके पिता की डेथ हो गई तो आप कर सकते हैं, माता की हो गई है, भाई बहन, पति पत्नी, पुत्र पुत्री। ओके, इस तरीके से जिसकी मृत्यु हुई है उससे संबंध क्या था आपका, आपकी पुत्री थी। ओके, आवेदक का मृतक से संबंध। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके पिता थे क्या थे, तो इन लोगों का आपको पैसा मिल सकता है। ओके, सो ये डाल दीजिए। उसके बाद में मृत्यु प्रमाण पत्र को अपलोड करें। मृत्यु प्रमाण पत्र आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है, आय प्रमाण पत्र यहाँ पे अपलोड कर देना है, सिग्नेचर जो है जो भी आवेदन करता है उसके यहाँ पे अपलोड कर देने हैं। फिर यहाँ पे मृतक की उम्र से संबंधित प्रमाण, ओके, उसके लिए जो मृतक था उसका Aadhaar card, voter I D card या परिवार रजिस्टर की नकल या ऐसा कुछ था तो वो यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। ओके, इन सब में से एक चीज़ ही अपलोड करनी है। उसके बाद में यहाँ पे जो कैप्चा दिया गया है four four three seven four आपका अलग हो सकता है, वो आपको यहाँ पे डाल देना है। फिर यहाँ पे टिक कर देना है तो नीचे का ऑप्शन बढ़ जाता है सबमिट फॉर्म। ओके, आपको फॉर्म को सबमिट कर देना है तो आपके सामने एक सबमिटेड फॉर्म आ जाएगा जिसका प्रिंट आपको तुरंत ले लेना है, क्योंकि रीप्रिंट की कोई सेवा उपलब्ध नहीं है। अगर आपने उसे छोड़ दिया तो आपको फिर से इस फॉर्म को फिलअप करना होगा। ओके, आगे देख सकते हैं यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करने के उपरांत आवेदन पत्र के हार्ड कॉपी एवं संलग्न वांछित प्रमाण पत्रों की प्रति उप जिला अधिकारी कार्यालय में जमा करना अनिवार्य होगा एक महीने के अंदर। तो जब आप इसको सबमिट कर देते हैं तो आपको दो रिसिप्ट मिलती हैं। पहले तो आवेदन पत्र की जो है कॉपी मिलती है, सबमिटेड फॉर्म, उसको प्रिंट कर लेना है। फिर नीचे का ऑप्शन मिलेगा कि प्रतिलिपि प्राप्त करें, रिसिप्ट। ओके, वो रिसिप्ट भी आपको निकाल लेनी है। ये दो चीज़ें आप निकाल लीजिए, उसकी दो दो कॉपी कर लीजिए, एक अपने पास रखने के लिए, एक हार्ड कॉपी जो है उप जिलाधिकारी के ऑफिस में जमा करने के लिए। ओके, अब आपको जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपने लगाए हैं सबकी फ़ोटो कॉपी उसको मेंशन कर लीजिए साथ में, और फॉर्म को भी मेंशन कर लीजिए साथ में। एक महीने के अंदर आपको यहाँ पे जमा करना होगा। यहाँ पे बताया गया आपको प्रति उप जिलाधिकारी कार्यालय में जमा कर दीजिए। ओके, अपने डिस्ट्रिक्ट में जाइए, वहाँ पे उसका अधिकारी का जो है सेक्टर होता है वहाँ पे जाके जमा कर दीजिए। अब बात करते हैं आपको कोई भी परेशानी है तो क्या करना है। आपको हेल्पलाइन दिया गया है, टोल फ्री नंबर है, इसके कोई पैसे नहीं कटने, आसानी से कॉल कीजिए और बात कीजिए। तो ये वीडियो मैंने आ, कस्टमर को लेके बनाया है, एक दुकानदार को लेकर नहीं बनाया। तो जो भी कस्टमर्स हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। जो भी दुकानदार अभी इसका काम नहीं कर रहे हैं RASTRIYA PARIVARIK LABH YOJNA का, तो वो स्टार्ट कर दीजिए, अर्निंग अच्छी खासी है। अब दुकानदार कैसे अर्निंग करेगा दोस्तों, आ, हर तरह ब्रोकर होते हैं। ब्रोकर ब्रोकर जो है वो क्या करते हैं, गांव-गांव से फॉर्म्स को लेके आते हैं। अब आपको उनसे कॉन्टेक्ट कर लेना है, वो आपकी शॉप पे लेके आएँ, आप उनको इतने रुपए में कर देंगे, दूसरा इतने रुपए में करता है, तो उससे आपका बेनिफिट हो जाता है। आपको एक साथ में दस या बीस फॉर्म मिल जाते हैं। आपने शाम हो गई, आपने शॉप को बंद किया, उसके बाद में एक दो घंटे काम कर लिया, तो अगर आप तीस रुपये या चालीस रुपये फॉर्म भी ले लेते हैं तो लगभग सात आठ सौ रुपये आप कमा लेंगे एक दो घंटे में। ओके, सो आसानी है आपके लिए। और जो कस्टमर्स हैं वो नियरेस्ट जन sewa केंद्र पे जाके अपना ये काम करा सकते हैं अगर उनके पास लैपटॉप प्रिंटर उपलब्ध नहीं है। अपने मोबाइल का यूज करके भी इसे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं बनता है। इससे अच्छा है कि चालीस पचास रुपये दे के आसानी से करा लीजिए। सो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। डॉक्यूमेंटेशन की बात एक बार फिर से कर लेता हूँ। मृतक का मृत्यु प्रमाण पत्र, उसका Aadhaar card, voter I D card होना चाहिए, इन दोनों में से कोई एक चीज़, ओके, मतलब आधार कार्ड या वोटर कार्ड I D card में से कोई एक चीज़ और मृत्यु प्रमाण पत्र, ये दो चीज़ें होनी चाहिए। और जो आवेदक है उसका एक फ़ोटो होना चाहिए, उसकी एक I D होनी चाहिए, उसका आय प्रमाण पत्र होना चाहिए और ये सारी चीज़ें अवेलेबल होनी चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। सो दोस्तों I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। इस फॉर्म को समाज कल्याण अधिकारी के पास, सॉरी उप जिलाधिकारी कार्यालय में जमा करने के बाद में आप जो है स्टेटस इसका चेक कर सकते हैं। यहाँ पे जाइए वेबसाइट पे, यहाँ पे आवेदन पत्र की स्थिति वहाँ आप देख सकते हैं। जिस दिन अप्रूव हो जाएगा आपके अकाउंट में तीस हज़ार रुपये आ जाएंगे। सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, जिससे कि न्यू वीडियोज नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहेंगे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।